Welcome to Tez Education. आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मध्य प्रदेश नगर निगम में साथियों भर्तियां निकली हैं। जी हाँ, इस भर्ती में किसी भी प्रकार की परीक्षा नहीं होगी। सबसे बड़ी बात तो ये है, सीधे इसमें इंटरव्यू होना है। अब बात आती है भाई कि संविदा वाले पद तो नहीं है? जी बिल्कुल भी नहीं है। सारे के सारे जो पद हैं ना, ये बिल्कुल नियमित हैं। जी हाँ, बिल्कुल नियमित हैं सारे पद। तो आइए पूरी विस्तार पूर्वक मैं सारी जानकारी आपको देता हूँ। और इस भर्ती में कुल 119 पद हैं साथियों, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बता दूं कि ये जो विज्ञापन है ना, ये मध्य प्रदेश नगर निगम Gwalior के द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। और इसके लिए इन पदों को इंटरव्यू के माध्यम से भरा जाएगा। विशेष बात यह है कि किसी भी प्रकार की परीक्षा नगर निगम के द्वारा नहीं ली जा रही है। नगर निगम के द्वारा पाँचवीं पास, दसवीं पास और बारहवीं पास विद्यार्थियों के लिए ये भर्ती निकाली गई है। नीचे आपको इस भर्ती की पूरी जानकारी विस्तार पूर्वक दी जा रही है और सबसे लास्ट में आपको फॉर्म भरने की लिंक दी जाएगी, ठीक है। जो फॉर्म आपको भर के जमा करना है, क्योंकि ये ऑफलाइन आपको फॉर्म भरना होगा, ठीक है, ऑफलाइन जमा करना होगा। अब देखिएगा, इंटरव्यू जो है इस भर्ती के 27 और 28 अगस्त को होने हैं, ठीक है। और फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है ना, वो है भाई 6 अगस्त। जी हाँ, 6 अगस्त तक आपको ये फॉर्म जमा करना होगा, ठीक है भाई। अब फॉर्म कहाँ पर जमा होगा ये पूरी जानकारी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले हम पद जाने लेते हैं, संख्या और भाई योग्यता क्या क्या है। तो देखिएगा, इन पदों में सबसे पहला आता है भाई सहायक वर्ग 3, और ये नियमित पद है, ठीक है। इसमें 8 पद हैं और योग्यता है भाई 12वीं पास होना चाहिए व्यक्ति और सीपीसी के साथ में होना चाहिए। समयपाल का पद है जो कि नियमित है, 3 इसमें वैकेंसी है, 12वीं पास और साथ में आईटीआई सिविल से होना चाहिए। सहायक राजस्व निरीक्षक जो कि नियमित पद है, 6 इसमें वैकेंसी है। इसके लिए योग्यता रखी है भाई 12वीं पास और कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए बस। तो ये तो सबके पास होता है, तो ये सभी लोग भर सकते हैं। ये है 12वीं पास वालों के लिए। देखिएगा, उप स्वच्छता पर्यवेक्षक जो कि नियमित वैकेंसी है, 4 वैकेंसी हैं और ये 12वीं पास लोगों के लिए है, ठीक है। और जिन्होंने भाई कॉमर्स से ग्रेजुएशन कर रखा है उनके लिए एक वैकेंसी है सहायक लेखापाल की, ठीक है। और फिर इसके बाद है साथियों लीडिंग फायरमैन जो कि संविदा का वैकेंसी है, एक है केवल, इसमें 12वीं के साथ साथ फायरमैन डिप्लोमा होना चाहिए।
फिर है फायरमैन की संविदा पर आधारित तीन वैकेंसी, जिसमें बारहवीं पास और फायर का डिप्लोमा होना चाहिए। सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है वो है भाई 86, जी हाँ छियासी वैकेंसी जो कि सफाई संरक्षक की हैं, संविदा पर है लेकिन ये, और ये केवल पाँचवीं पास लोगों के लिए ये काफ़ी वैकेंसी है। लेकिन आपको एक बात बता दूं, जिन लोगों को ये डर हो कि भाई संविदा है, देखिए इतने तो नियमित पद हैं, ठीक है, लेकिन ये जो संविदा है ना, इनको भाई ज़्यादातर कभी नहीं हटाया जाता, इन्हीं को तीन साल के बाद परमानेंट कर दिया जाता है। नगर निगम की एक खास बात है कि जो लोग बस घुस गए ना नगर निगम में, समझो वो कभी नहीं हटने भाई, ठीक है, 99% वो हटते ही नहीं है, परमानेंट हो जाते हैं तीन साल के बाद, ठीक है, क्योंकि सरकार इनको खुद रख रही है, नगर निगम खुद इनको रख रहा है, कोई कंपनी नहीं रख रही है जो हटा दे, ठीक है। तो मैं तो ये कहूँगा जो लोग उचित समझें भाई, ठीक है, जिनको ये जॉब करना हो, जो इच्छुक हों, वो सभी लोग ज़रूर फॉर्म जो है भरिएगा। ओके, अब देखिएगा वेतन भी बहुत अच्छा खासा है भाई। सहायक वर्ग तीन की अगर मैं बात करूं तो 19,500 प्लस जो अन्य भत्ते मिलते हैं सरकार के, ठीक है, बिल्कुल सरकारी नौकरी में वो सारे हैं क्योंकि नियमित है भाई, ठीक है, इसमें भी नियमित है ये समयपाल की, इसलिए इसमें भी 19,500 प्लस है। सहायक राजस्व निरीक्षक नियमित है भाई तो 19,500, उप स्वच्छता पर्यवेक्षक नियमित है तो 19,500, ये भी नियमित है। सहायक लेखापाल की तो तेईस हज़ार सॉरी पच्चीस हज़ार तीन सौ प्लस मिलेंगे, ठीक है। और लीडिंग फायरमैन संविदा पर है तो एज पर रूल जो है वो मिलेगा, और फायरमैन का भी एज पर रूल मतलब ये मिलेगा आठ से दस हज़ार इनमें, ठीक है। और जो सफाई संरक्षक है संविदा पर, जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी एट्टी सिक्स और पाँचवीं पास के लिए केवल, ठीक है, इसमें भाई बारह हज़ार रुपये फिक्स है, एक्स्ट्रा कोई रुपए नहीं मिलेंगे। लेकिन तीन साल के बाद साथियों परमानेंट होने के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो नगर निगम की है भाई सुपर जो है ये भर्ती है, मैं तो कहूँगा जो और पूरे मध्य प्रदेश के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, केवल आपको मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना ज़रूरी है बस, ठीक है, अप्लाई आप लोग कर सकते हो, ठीक है, Gwalior नगर निगम में। तो ये पूरा फॉर्म है, ठीक है, फॉर्म का प्रारूप आप देख लीजिएगा। ये फॉर्म आपको डाउनलोड करना है हमारी इसी वेबसाइट से, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक दे दी है। ये जो फॉर्म है ना, ये आपको इस बटन से डाउनलोड करना है। इस बटन पर यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे ये फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। इस फॉर्म को आपको भरना है, अपना फ़ोटो लगाना है, पूरी डिटेल भरनी है, ठीक है। और नगर निगम के ऑफिस में देखिए साथियों कहाँ पर जमा होगा ये, ये फॉर्म जो है आपको नगर निगम Gwalior के मुख्यालय सिटी सेंटर में जो है आपको जमा कर देना है। चाहे तो आप डायरेक्ट जाके जमा कर सकते हैं या फिर डाक के माध्यम से जमा कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने सीधे लिखा है कि डाक के माध्यम से अगर आप भेजते हैं और किसी प्रकार से देरी हो जाती है, ठीक है, फॉर्म वहाँ पर पहुँचने में, तो भाई ये उनकी जिम्मेदारी नहीं है, ठीक है, निगम की जिम्मेदारी नहीं है। इसीलिए मैं तो कहूँगा आप स्वयं वहाँ पर जाकर जो है अप्लाई कर दीजिएगा। और जो लोग Gwalior के बाहर से हैं, Gwalior नहीं आ सकते, आने जाने में समय ज़्यादा लगेगा, तो वो लोग अभी जल्द से जल्द, आज अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो अभी फॉर्म निकाल के डाउनलोड करके और अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नए सेशन में एक नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल प्यारे साथियों।